देखो सबसे पहले ये क्या है, सोर्स है। ये क्या है, सोर्स है, यानी कि जो है मेसोफिल सेल्स हैं, ये मेसोफिल सेल्स, ठीक है। इसके साइड में क्या प्रेजेंट है, कंपेनियन सेल्स प्रेजेंट है, कंपेनियन सेल्स प्रेजेंट है। इसके साइड में क्या प्रेजेंट है, सीव ट्यूब्स प्रेजेंट है। Sieve tubes are part of phloem, so this is the phloem. Food जो है वो यहाँ पर बनेगा, सोर्स है तो भाई फूड यहाँ बन रहा है, मेसोफिल सेल्स है, मेसोफिल सेल्स में ही फूड बनता है ना प्लांट के अंदर, तो, तो मेसोफिल सेल्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, लीव्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो मेसोफिल सेल्स के अंदर फूड बनेगा। इसके बाद मेसोफिल सेल से फूड ट्रांसफर होगा टू द कंपेनियन सेल्स। उसके बाद यहाँ प्रेजेंट है प्लाज्मोडेस्माटा और उनके थ्रू फूड ट्रांसफर हो जाएगा टू द सीव ट्यूब्स। ये यहाँ से यहाँ का ट्रांसफर आप दोनों, आपको पता ही है कि ये दो, दो पाथवे से हो सकता है, या तो सिम्प्लास्टिक पाथवे सिंपल ट्रांसफर, या फिर एपोप्लास्टिक पाथवे घूम के ट्रांसफर, ठीक है। अब यहाँ पर आ गया है ये सीव, अ, ट्यूब्स के अंदर शुगर आ गया, शुगर यानी कि फ्लोइम सैप आ गया। अब ये है फ्लोइम, ये है जाइलम, दोनों बिल्कुल अगल बगल में प्रेजेंट है, साइड में प्रेजेंट है। सीव ट्यूब्स यानी कि जो फ्लोइम है वो इधर प्रेजेंट है, इसके साइड में ही जाइलम प्रेजेंट है। जाइलम जो है वो वाटर का ट्रांसपोर्ट कर रहा है, वो तो यूनिडायरेक्शनल है, वो तो ऊपर की तरफ ही चलेगा। फ्लोइम हम सपोज कर रहे हैं कि नीचे की तरफ जा रहा है, सिंक जो है वो हमारा प्लांट में नीचे की तरफ है, तो जो फ्लोइम सैप है वो कैसे मूव करेगा, डाउनवर्ड मूव कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या आ गया, ये सोल्यूट आ गया। ये क्या है, सोल्यूट है ना, ये शुगर है, शुगर को हम सपोज कर रहे हैं दिस इज द सोल्यूट। तो ये जो सोल्यूट है, अब ये फ्लोइम सैप जो है, ये, अ, शुगर जो है ये आ चुका है सीव ट्यूब्स के अंदर। अब सीव ट्यूब्स के अंदर पानी भी होगा, पानी होगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा कि वाटर पोटेंशियल जनरेट होगा। वाटर पोटेंशियल जो है पहले यहाँ पर कम है, यहाँ पर जो है फ्लोइम सैप आ चुका है, तो यहाँ पर वाटर पोटेंशियल जो है वो क्या हो गया, कम हो गया है, low water potential. Low water potential क्योंकि वाटर कम हो गया यहाँ पर, तो वाटर का पोटेंशियल कम हो गया क्योंकि सोल्यूट आ गया। अब सोल्यूट ज़्यादा हो गया ना तो वाटर कम हो गया, तो लो वाटर पोटेंशियल। नाउ यहाँ से हम नीचे की तरफ मूव करना है, यहाँ पर आ गए हैं भाई जहाँ पर इनको ये सोल्यूट, ये फ्लोइम सैप या फिर ये जो शुगर है ये ट्रांसफर करने टू द सिंक ऑर्गन्स। यहाँ पर अब ये यहाँ पर क्या हो गया, ये सोल्यूट इसने दे दिए हैं। अब ये अगर इसने सोल्यूट दे दिए तो यहाँ पर बचा क्या है, पानी बचा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वाटर पोटेंशियल जो है वो ज़्यादा हो जाएगा। वाटर पोटेंशियल क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। सोल्यूट दे दिए भाई हमने, वाटर पोटेंशियल जो है वो ज़्यादा हो गया। सिमिलरली अगर हम जाइलम की बात करें तो जाइलम जो है वो यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट कर रहा है। वे-, अ, जाइलम वेसल्स के थ्रू वाटर की यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट हो रही है। नीचे की तरफ अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर वाटर पोटेंशियल जो है वो कम है क्योंकि पानी ऊपर की तरफ मूव कर रहा है ना तो ऊपर ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पर क्या होगा, वाटर पोटेंशियल हाई होगा, हाई वाटर पोटेंशियल। यहाँ पर, यहाँ पर इसने अपने सोल्यूट मॉलिक्यूल्स दे दिए तो यहाँ पर वाटर पोटेंशियल जो है वो ज़्यादा हो गया है। इसमें ये अब एक क्या हो गया, वाटर पोटेंशियल का ग्रेडियंट बन गया। यहाँ पर कम वाटर पोटेंशियल है, यहाँ पर ज़्यादा वाटर पोटेंशियल है। वाटर पोटेंशियल क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है ना।
<clears throat> अब यहाँ पर वाटर पोटेंशियल डिक्रीज हो गया है, लो हो गया है, यहाँ पर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर डेवलप हो जाएगा। हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर क्या होता है? हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर होता है कि वो प्रेशर जो कि कोई भी फ्लूइड जो है वो एग्जर्ट करता है अपने आसपास के स्पेस पे। Suppose this is a container, तो यहाँ पर कोई फ्लूइड प्रेजेंट है, तो ये फ्लूइड जो है, ये वाला जो फ्लूइड है, ये अपने कंटेनर की वॉल्स पर जो प्रेशर लगाएगा उसे हम बोलते हैं हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। तो सिमिलरली एक प्रेशर जो है ये फ्लोइम सैप लगाएगा टुवार्ड्स द वॉल्स, इसे हम बोलते हैं हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। अब क्योंकि यहाँ पर सोल्यूट ज़्यादा हो गया है तो यहाँ पर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जो है वो क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ज़्यादा हो गया है, वाटर पोटेंशियल डिक्रीज हो गया है। ये यहाँ की कंडीशन है जहाँ पर फ्लोइम लोड हुआ। इसके बाद जब जब हम नीचे चलेंगे यहाँ पर, तो फ्लोइम जो है <clears throat> वो कहाँ से पानी ले रहा है, अपने नियर बाय जाइलम से, यहाँ से वो पानी ले रहा है ना। अब जो वाटर है वो कैसे मूव करता है, from high to low concentration. I hope आपको ये टर्म पता होगी, डिफ्यूजन। डिफ्यूजन एक टर्म आपने सुनी होगी ना, अभी बताई ही थी मैंने थोड़ी देर पहले ही। उसमें क्या होता है कि वाटर या फिर जो पार्टिकल्स हैं वो एक ग्रेडियंट बना लेते हैं from high to high concentration to low concentration जो है वो मूवमेंट होता है। अगर ये आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं याद है तो प्लीज़ ध्यान से वीडियो को देखें, एक एक टर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब ये अगर मैंने आपको बताया ना डिफ्यूजन क्या होता है, तो इसकी डेफिनेशन आपसे पूछ सकते हैं कि दो मार्क्स के अंदर, तो आपको पता होना चाहिए। अगर आप ध्यान से सुनोगे तभी आपको पता लगेगी ना चीज़ें। तो डिफ्यूजन से हाई टू लो कंसनट्रेशन की तरफ मूव करता है। तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर जो फ्लोइम है वहाँ पर लो वाटर पोटेंशियल हो गया, तो वो अपने साइड वाले जाइलम से पानी लेता रहेगा ग्रेजुअली, जैसे जैसे लो हो गया वैसे वहाँ से पानी उठा लिया है। तो phloem will take water from the nearby xylem. Now due to high hydrostatic pressure gradient, high hydrostatic pressure gradient यहाँ पर बन गया ना, तो इस हाई हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से जो फ्लोइम सैप है वो सिंक की तरफ मूव करेगा, जहाँ पर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जो है वो कम है। हाई हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर से मूव करेगा towards the low hydrostatic pressure. Low hydrostatic pressure क्यों है? क्योंकि यहाँ पर अभी तक तो ये आया नहीं है ना, तो यहाँ पर अभी तक तो आया नहीं है, तब तक आया नहीं है, तो यहाँ पर सोल्यूट के मॉलिक्यूल्स कम है, सोल्यूट के मॉलिक्यूल्स कम है यानी कि यहाँ पर पानी ज़्यादा है, तो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर यहाँ पर कम ही होगा क्योंकि सोल्यूट के मॉलिक्यूल्स कम है, तो वो क्या ही प्रेशर लगाएंगे अपनी वॉल्स के ऊपर। तो फिर यहाँ पर क्या होगा, वाटर पोटेंशियल जो है वो ज़्यादा होगा, लेकिन इंक्रीज हो जाएगा यहाँ पर आकर, यहाँ से यहाँ पर आएगा जब, तो वाटर पोटेंशियल इंक्रीज हो जाएगा, लेकिन जो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर है वो तो यहाँ पर कम ही है। तो ये है <clears throat> movement, low water potential, decrease in water potential, high hydrostatic pressure, increase in water potential, low hydrostatic pressure. इसके बाद क्या है, Phloem unloading. Phloem unloading होगी एट द सिंक। तो जो वाटर पोटेंशियल है सीव एलिमेंट्स के अंदर, सीव एलिमेंट्स के अंदर जो वाटर पोटेंशियल है यहाँ पर आके वो वाटर पोटेंशियल जो है वो इंक्रीज हो जाएगा और वाटर जो है वो वापस से जाइलम में मूव करेगा, that is from high concentration to low concentration. यहाँ पर तो आप इसको प्रॉपर लो नहीं कह सकते, लेकिन यहाँ पर क्योंकि चलता ही रहता है वाटर, तो यहाँ पर अपना एक प्रेशर ग्रेडियंट ये लोग मेंटेन करके ही रखते हैं। तो अब क्योंकि यहाँ पर वाटर पोटेंशियल इंक्रीज हो गया है, तो ये वाटर जो है जो हमने पहले ही जाइलम से उधार लिया था, वो वाटर जो है ये वापस हम दे देंगे जाइलम को कि अब तू ले ले, अब हमारे पास वाटर पोटेंशियल ज़्यादा हो गया, अब तू ले ले अपना पानी वापस।
मीन वाइल, मीन वाइल क्या हो रहा है कि जो यहाँ पर जो शुगर मॉलिक्यूल्स थे वो कहाँ ट्रांसफर हो रहे हैं, to the sink, to the target cells. अब ये भी दो से हो सकता, दो पाथवे से हो सकता है ना, एक तो सिम्प्लास्टिक पाथवे होगा, symplastic phloem unloading, sorry, so फिर सिम्प्लास्टिक Phloem unloading से हो सकता है या फिर एपोप्लास्टिक Phloem unloading से हो सकता है। दोनों पाथवे से टारगेट सेल्स के अंदर ये शुगर ट्रांसफर हो जाएगी। So this was the whole procedure of phloem loading and unloading, जिनको बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड बना दिया जाता है, लेकिन ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। मैं आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देती हूँ इसका पूरे का। So what happens in phloem loading, <clears throat> sugar जो है that is present in mesophyll cells of leaves, it is transported to companion cells. Companion cells से जा रही है सीव ट्यूब्स के अंदर। अब सीव ट्यूब्स जो है वो पानी कहाँ से ले रहे हैं, अपने बगल वाले जाइलम से। हाई वाटर पोटेंशियल है ना यहाँ पर, क्योंकि पानी ज़्यादा है तो हाई, यहाँ पर पानी कम है क्योंकि अब यहाँ पर सोल्यूट के मॉलिक्यूल्स आ गए, यहाँ पानी कम हो गया तो ये हो गया लो वाटर पोटेंशियल। लेकिन अब क्योंकि यहाँ पर सोल्यूट के मॉलिक्यूल्स आ गए हैं तो ये अपना हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जनरेट कर लेंगे, जो कि एक हाई हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर यहाँ पर बन जाएगा। Now high hydrostatic pressure gradient जो है वो एक फॉर्म हो जाएगा from the source to the sink. Sink क्या है, यहाँ पर अभी तो कुछ भी नहीं है ना, लेकिन जैसे जैसे यहाँ पर फ्लोएम सैप मूव होगा, यहाँ पर आएगा, ये क्या करेगा, यहाँ पर से फ्लोएम सैप जाएगा टू द कंपेनियन सेल्स और कंपेनियन सेल्स से टू द सिंक सेल्स या फिर टू द टारगेट सेल्स। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, वाटर पोटेंशियल, क्योंकि इसने, अ, दे दिए हैं अपने शुगर मॉलिक्यूल्स, यहाँ वाटर पोटेंशियल ज़्यादा हो जाएगा। अब क्योंकि हमारे पास चीज़ ज़्यादा हो गई है, हमारे पास वाटर पोटेंशियल ज़्यादा हो गया है, हम कहेंगे जाइलम को कि ले ले अपना पानी वापस, तो हम हा-, अ, वाटर पोटेंशियल जो है, वाटर जो है वो वापस कर देंगे टू द जाइलम। जाइलम को हम यहाँ से अपना वाटर वापस कर देंगे <clears throat> और यहाँ पर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। यहाँ हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ज़्यादा था, ज़्यादा से कम की तरफ मूव किया है, वाटर पोटेंशियल जो है यहाँ कम था और यहाँ पर ज़्यादा था। ये चीज़ याद रखना, दोनों अपोजिट है। वाटर पोटेंशियल जहाँ कम है वहाँ हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ज़्यादा है, और यहाँ जहाँ वाटर पोटेंशियल ज़्यादा है वहाँ हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कम है। So this was the whole procedure of phloem loading and unloading. Let's have a look at its mechanism. कि अगर हमसे पूछ लिया define the MechanismOfPhloemLoadingAndUnloading, तो हम क्या लिखेंगे वो देख लो। तो हमें लिखना है कि sugar is formed in the mesophyll cells of the leaves, this is transfer to the companion cells by symplastic और एपोप्लास्टिक पाथवे। दोनों पाथवेज भी एक्सप्लेन कर देना। इसके बाद जो प्लाज्मोडेस्माटा है, they are present in companion cells. Sugar molecules move from companion cells to phloem, that is sieve element, that is sieve tubes, through plasmodesmata. The water potential decreases and high hydrostatic pressure develops. Phloem takes water from nearby xylem. Due to high hydrostatic pressure gradient, phloem sap move towards the sink where hydrostatic pressure is low. In phloem unloading, phloem unloading occurs at the sink. The water potential in the sieve element increases and the water moves to the xylem back. Meanwhile, sugar molecules enters the companion cells, then sink cells through apoplastic or symplastic pathway. This is the whole procedure of phloem loading and unloading, and I hope you like the video and you understood everything. लेकिन अगर अभी भी आपको कोई डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। Uh, and if you like the video, don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching.